जैहन नमस्कार साथियों पीन पॉइंट पर बात करेंगे नमबर वन दिसंबर की पैंसिन जल्दी होगी खाते में नमबर दो नोशनल पे इंक्रिमेंट पर बड़ी अफडेट आ रही है क्या है वो अफडेट जानेंगे दीसरे में जानेंगे वारोपी 3 का लाव किन-किन पै देख पा रहे हैं इसपर साथ सी मेसेज या इमेल आपको मिला होगा इसमें मंतली पैंसिन अफडेशन दिया है दिसंबर 2020 का और यहां पर आप देख पा रहे होंगे यह अमांट इनका क्रेडिट के लिए यहां पर मेसेज आ चुका है इनको मिल चुका है और इसमें खास ब पैंसिन दिसंबर की जो मेहने में आई है वो पहले आ जाएगी वो इसलिए आ रहे है कि दिसंबर में आपकी पैंसिन खाते में 29 दिसंबर तक आ जाएगी क्योंकि 30 और 31 दिसंबर को सटल डे संडे है जो कि उनका वरकिंग डे उस दन नहीं होता है इसलिए 29 दिसंबर 23 को आ आप देख पा रहे हैं इन्हीं pensioners की payslip है नॉम्बर महने की है यहां पर इनका amount आप देख पा रहे होंगे यह amount 47,617 इनको credit हुआ था जो आप payslip इनकी download हुई है उसके आधार पर 47,617 इनको मिला है अर्थात कोई भी pension में बदलाव नहीं है न गटी है न बड़ी है कई pensioners की संका है कि घटके आरी है तो वह हो सकता है कि उनका income tax के धारे में जो आते हैं तो उसमें कुछ कटाथी उनको देखने को मिल सकते हैं दोस्ते अधरवाइस pension जैसे नॉमबर में आई थी जितना amount वही amount आपको दिसंबर में देखने को मिलेगा दोस्ते अब चलते हैं अगली update कि तरो second update में वारोपी 3 किसको और कब मिलेगा यह एक बहुत बड़ा सवाल है जैसे कि आप screen में देख पा रहे हैं एक मेरे viewer ने भी यह सवाल पूछा है इन्होंने पूछा कि sir वारोपी 1 और वारोपी 2 मिल गया है वो और बताये कि वारोपी 3 कब तक मिलेगा सभी के लिए यह हो जाएगा point वारोपी 3 जैसे कि हमें पता है एक जुलाई 2024 को due होगा यानि कि एक जुलाई 2024 को आपका वारोपी 3 पर कारवाई यानि processing सुरू हो जाना चाहिए अब वारोपी 3 मिले उससे पहले आपका यह जानना बहुत जरूरी है कि वारोपी 2 किसको लागू है यानि क इसको मिला इसमें 30 जोन 2019 तक जितने भी pensioners pension आए हैं सभी को वारोपी 2 लागू था यानि कि एक जुलाई 2019 के बाद जो भी pensioners आए उनको वारोपी 2 नहीं मिला है पथात उनको वारोपी 3 के दाएरे में वो अब आ जाएंगे उनको वारोपी 3 मिलेगा इनको जो एक जुलाई 2019 के बाद रिटायर हुए हैं और वहीं एक जुलाई 2004 के बाद जो आए premature retirement हैं उनको वारोपी 2 का लाव नहीं दिया गया और उनको आगे भी वारोपी 3 का लाव मिलने की नहीं है संभावना क्योंकि दोस्तों ये एक बहुत बड़ी anomalies है जिसमें की करकार से मांग भी की जार चाहिए दोस्त थर्ड अबडेट में बात करेंगे जो है नोशनल इंक्रीजमेंट यानि कि इसको हिंदी में बोलते हैं कालपनिक बृद्धी अभी ये है क्या चीज नोशनल इंक्रीजमेंट क्या है वो समझना बहुत ज़लूरी है 30 जून और 31 दिसंबर में ऐसे pensioners जो रि pensioners के हक में कि जो 30 जून को रिटायर हुए हैं उनको 1 जूलाइ से एक इंक्रीजमेंट दिया जाए अब इस पर रिपोर्ट क्या है पहले वो देख ले जए हैं अब ये जैसे दोस्तों आप स्क्रीन में देख पारें दिसंबर सोल 2023 का ये लेटर है नेशनल कॉंसल स्टाफ स ECM टुक प्लेस ऑन फंदर बार 2023 को ये मीटिंग हुई अंदर दी चेर्मेंशिप आप अडिशनल सेक्रेटरी पीपी डीओ पीटी के थे उसमें इन विच ऑफिशल से फ्रॉम बेरियस डिपार्टमेंट मिनिस्ट्रीज पार्टिस्पिटेट इन दे स्टाफ साइड मेंबर इसमें काफी डिपार्टमेंटों के मेंबरों ने इसको मीटिंग में अटेंग किया तो इसमें काफी डिसकस हुई जो कि सेंटर गॉवर्मेंट टे इंप्लॉई या डिफेंस इंप्लॉई पैंसें रिलेटेट इसू थे उस पर डिसकसन हुए जो आप यहाँ पर देख पा लेकिन जो इसमें हमारे लिए इंपोर्टेंट है वो है नोशनल इंक्रीजमेंट पर क्या डिसिजन वा फैरा अग्यार में आप देखें यहां पर लिखा है grant of one national increment for those who retire on supernation on 13th June इसका decision क्या रहा है वो इन्होंने बताया staff side posted against the under delay in deciding the issue despite many judgments by the supreme court and we demanded that the government order should be issued additional secretary started there the issue is an advanced stage of consideration and the DOPT would take a decision in this regard very soon यानि कि इस पर जो काम चल रहा है यह consideration में है जिस पर DOPT कुछी दिनों में इसमें decision लेके आपको बताने वाली है दोस्तों यह meeting के अंदर अभी अभी तही हुआ जो order हुआ था इसमें अब यहाँ आप स्क्रीन में देख पारें दोस्तों यह आर्मड फोसेश ट्रिबूनल रीजनल बेंच लखनू का 11 अक्टूबर 2023 का यह recent आदेश है जो की national paper case डाला था इन्होंने जो आप यहाँ पर देख पारे हैं इनके द्वारा यह डाला गया था और Honorable Mr. Justice Anil Kumar Member J और Honorable Major General Sanjay Singh Member A यह इसमें सामिल थे इन्होंने अपना judgment में क्या बताए वो समझना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर यह बताया गया है कि Applicant shall be given one national increment for the period from 1st July 2020 to 30 June 2021 as he has completed one full year of the service though his increasement fell on 1st July 2021 for the purpose of pensionary benefits and not for any other purpose the respondents are directed to issue fresh Corrigendum PPO in respect of applicant accordingly the respondents are further directed to give effect to this order within a period of four months from the date of receipt of a certified copy of this order Depart will invite interest at the rate of 8% per annum till the actual payment अर्थाद यहाँ पर यह बताया गया दोस्तों कि national increment इनको दिया जाएगा और other benefit इनको नहीं मिलेंगे अर्थाद इसमें आप area की बात करें तो area इनको नहीं मिलेगा यह यहाँ पर clear किया गया है honorable court के द्वारा लेकिन 8% interest की यहाँ पर बात कीगी है कि जब आदी आप इस increasement को देने में जितना dairy करोगे वह dairy का आपको 8% देना होगा यह यहाँ पर clear कर दिया गया अर्थाद कि इसमें आपको area का benefit नहीं मिलेगा national increasement का जरूर आपके pension में benefit दिया जाएगा लेकिन इसमें जानना यहाँ बहुत जरूरी है कि same rank के यह 30 June या 31 December को retire हो जाता है और उसको एक increasement यह नहीं मिलता है और उसी का साथ है यह एक दिन के वो भरती है और एक दिन के retire हो रहे हैं means एक मेहने का अंतर में 31 July या 31 January को यह वो same rank पर retire हो रहा है तो उनके दोनों के pension में अंतर हो जाता है जो की आगे जाके एक काफी बड़ा gap हो जाता है जो की एक बहुत बड़ी anomalies हो जाते है क्योंकि same rank, same length of service में भी national increasement न मिलने से उसके pension में भी effect पढ़ता है दोस्तों इसलिए इस national increasement का मिलना बहुत जरूरी है ऐसे pensioners जो 30 June या 31 December को retire हुए है उनकी pension में इसका इजाफा काफी होगा यानि हजारों में हो सकता है उनके rank के हिसाफ से तो यह थी एक जानकारी, आपको जानकारी ठीक लगी तो वीडियो को like, share जरूर करें फिर मिलते हैं किसी अन्य अपडेट के साथ तब तक के लिए जैहिन ठैवारे